गणिशी को नमन करके, मेरी कुलदेवता श्री तुर्जा भवानी और मेरे सद्धुरु श्री साई बबा को नमन और स्मरण करके आज के वीडियो की हम शुरुवात करते हैं। हम ले रहे हैं जन्मयोग के बारे में जानकारी और आज हम लेंगे 11 नंबर के जन्मयोग वृद्धी योग के बारे में जानकारी वृद्धी बढ़ोत्री बढ़ना इंक्रिजिंग अर्थ तो बहुत आसान है अर्थ से ही पता चलता है नाम से ही पता चलता है के चीजों में, बातों में, प्रभाव में बढ़ोत्री करना, प्रभाव बढ़ाना इस योग का इफेक्ट है पहले जान लेते हैं इस योग में जन्मे हुए लोगों के बारे में वृद्धी योग अच्छा योग माना जाता है, सभी योग अच्छे हैं, अपने अपने बातों में विशेश हैं, वृद्धी योग में जन्मा हुआ इंसान डीटेल में सोचने वाला है, या बहुत सोचने वाला होता है, अपने जीवन के बारे में डीपली विचार करना उस उसको पसंद है अगर उसके विचार अगर उसकी इच्छा के आड़े दूसरा कोई आए अगर उसके कुंडली में मंगल का प्रभाव कम हो तो वो जादा अपोज नहीं कर सकेगा मतलब वृद्धियोग में जन्मा हुआ इंसान विचार तो करेगा लेकिन एक्चुली एक्ट कैसे कर सकता है कैसे करेगा ये उसकी ग्रहदशा के उपर डिपेंट होता है क्यूंकि ये योग एक सटल योग है बहुत स्ट्रॉंगली अच्छा या बुरा कोई भी इफेक्ट ये योग नहीं देता नाम की तरह वृद्धियोग में जन्मे हुए लोगों के हाथों में तरक्की होती है अपने कारोबार को अपने काम को अपने नौकरी को या किसी संस्था से अगर ये जुड़े हैं तो इनके हाथों से अच्छे काम होते हैं और ये अपना पूरा जीवन इस कारोबार में सौब देते हैं हर तरह से विचार किया जाए जन्म से ले के बच्चे या आरोग्यक की बाते तो सभी में वृद्धी योग में जन्म लेना अच्छी बात है लेकिन एक जो क्रिटिकल बात है वो मैं बताऊंगी ताकि आपको ग्यात हो कि किस बात से बच्चना चाहिए 15 से लेके 35 तक का इंसान जो वृद्धी योग में जन्मा हुआ है किसी भी कारण से अगर वो अपने लक्ष से अपने इच्छा से या अपने जीवन मार्क से भटक जाए तो उसको अपना जीवन फिर से सुधारना सही दिशा में लाना या फिर से जीवन पटरी पे लाना कठिन हो जाता है 15 से लेके 30 या 35 तो तीन स्टेप में देखेंगे मानो कि कोई 15-17 साल का लड़का है और उसकी रुची किसी विशेश क्षेत्र में है मान लीजिए कि उसको लिट्रेचर में जाना है साहित्य में जाना है लेकिन किस कारणवस्ष अगर उसको सायंस में जाना पड़े तो वो जाएगा वो अच्छे से सीख भी लेगा लेकिन जीवन भर वो अंदर से खुद को कोस्ता रहेगा अंदर से तडपता रहेगा कि मुझे ये करना था और मैंने ये कर दिया उसको अंदर से घुटन होगी तो अगर 15-17-18 साल के आप हैं आप वृधियोग में जन में है और इस तरह की कोई घटना आपके जीवन में आ रही है तो आप सोच समझ के अपना डिसीजन लीजिए क्यूंके आगे जाके आपको अपना डिसीजन बदलने का अवसर शायत ना मिले आपको जीवन बर उस गलत रहा पे भी रहा में चलना पड़ सकता है ये हो के उम्र की बात आगे बढ़ते हैं अगर आपकी उम्र है 20-25 और आप कोई एक नोकरी करना चाहरे हो कोई एक कारोबार करना चाहरे हो और किसी करण्वश आपको वो करने का अवसर नहीं मिल रहा है किसी बातों के बातों की वज़ा से आपको दुसरे ख्शेतर में जाके अगर आप सोच रहे हो कि दो-चार साल तक मैं यह करूंगा फिर मैं अपने फिल्ड में जाऊंगा तो ऐसा नहीं होगा यह रुद्धी योगा प्रभाव है तो यह अभी आप जान लीजिए कि ऐसे नहीं होगा चाहे वह जौब हो या कोई व्यवसाय आपको शायद आगे जा है कि आप अपने इच्छा के नुसार जाए या विरुद्ध जाए यह डिसीजन आप ही ले सकते हैं क्योंकि वह जो सरकम्स्टंसेस हैं वह आप ही फील कर सकते हो फील कर रहे हो लेकिन आप इस गलत फैमी में ना रहे कि अभी दो-चार साल तक मैं यह करूंगा या मैं करू या 35 साल का कोई कोई स्त्री है कोई मर्ध है वो अगर जन में हैं वृद्धी योग में और उनको बार-बार अपने इच्छा के विपरित अपने इच्छा के अनुसार वो नहीं काम कर रहे हैं नहीं जीवन जी रहे हैं तो उनको डेटल में सोचना चाहिए ध्यान रखना च जन्में है और 30-35 साल की उमर होने के बावत जुद्धी आप बहुत ज्यादा अपने इच्छा के विपरित जा रहे हो आपका जो जीवन है आपकी जो रुटीन लाइफ है वो हमेशा अधिकत भरी है तो आपको डिटेल में सोचना चाहिए वृद्धी योग का ये बहुत है कि अपने इच्छा के विरुद्ध कोई डिसीजन लेने के वज़े से आपका पूरा जीवन बरबात हो सकता है या जीवन भर इस गिल्ट में जीना पड़ सकता है कि मैंने वो उस वक्त क्यों नहीं किया वृद्धी योग में जन्में हुए बच्चे और बड़े भी अग गलत संगत में जाए गलत राह में जाए तो पूरा जीवन उनका भटकना अपनी गलती सुधारने का मौका उनको नहीं मिलता उनकी दिक्कत खतम होना इस योग में जन्में होए लोगों के बहुत ही कठिन हो जाता है तो इसके लिए क्या करना चाहिए सबसे बड़ी बात अ अभी आपके जीवन में जो बड़ी समस्या आप सोच रहे हूँ आपको फील हो रही है उसके बारे में आपको डिसकशन करना चाहिए अगर वो शादी की हो अगर वो कारोबार की हो अगर वो कारेक्षत्रे की हो किसी भी वजय की तो आपको ये सभी जो मैंने ती इन चार और भी बाते हो सकती है इन सभी का एक इफेक्ट हमारे कुंडली में होता है तो कुंडली का अच्छा परिक्षन करवाले साथ ही स साथ कोई अच्छा कांसीलर अच्छा समुपदेशक आपको सही रहा दिखाना जानता है तो आप उससे पूर्ण मारगदर्शन ले इसी पॉर्ण की दूसरी बात खुद के बारे में खुद से बात करें खुद के बारे में सोचे के आपका जो मूल स्वभाव है और जो अभी आप काम कर रहे हो उसमें कितना अंतर है अगर वो एक दूसरे से जुड़ा है तो आपको कोई टेंशन नहीं है ल उतना ही आगे जाके आपको प्रॉब्लेम हो सकता है तो दूसरा पॉइंट है खुद से बात करें खुद के बारे में सोचे इसी में से तीसरा पॉइंट जान लिजिए कुंडली परिक्षन के साथ-साथ अभी कौन सी ग्रहदशा शुरू है और उस ग्रह का अपने कुंडल कौन से किस जगा पे किस किन-किन बातों के उपर प्रभाव पढ़ रहा है इन तीनों बातों को जोड़ के कोई अच्छा परिणाम निकल आएगा वो परिणाम साथ लेके आप जीवन में आगे बढ़े अगर आपको अपने मर्जी के विरुद्ध जीना है तो कुछ बातों का खयाल आपको रखना चाहिए जिस वज़ा से आगे जाके पूरा जीवन बरबात हो गया ऐसे आपको ना सेहन करना पड़े वृद्धी योग बुरा योग बिल्कुल नहीं है ये अच्छा योग है लेकिन हर योग की कुछ अच्छी बाते हैं कुछ क्रिटिकल बाते हैं तो मैंने वृद्धी योग की एक क्रिटिकल बात बताई अगर वो आपके जीवन में है तो आपको इन बातों का ध्यान रखे ही आगे बढ़ना चाहिए और अगर जैसे मैंने कहा कि ऐसे कुछ हो रहा है कि जीवन में बहुत संकर्ष है इच्छा के विप्रुत आप जी रह नामजब का एक मेरा वीडियो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखूंगी नामजब वो अगर आप डेली करोगे करते रहोगे तो यकिनन 100% आपकी प्रॉब्लेम जो वृद्धी योग की यह जो स्पेसिफिक प्रॉब्लेम है इच्छा के विपरित जीना पढ़ रहा है वो 100% खतम हो जाएगी यह थी जानकारी वृद्धी योग में जन्मे हुए लोगों के बारे में अभी हम जानकारी लेते हैं हमेशा की तरह कि जब इस महिने में एक बार हर एक योग आता रहता है 27 योग है तो महिने में यह हर एक योग आता रहता है तो अग का प्रभाव है जो काम इस योग के शुरू होते शुरू है वो सभी कामों में ये योग बढ़ोतरी करता है इस योग की देवता है बुधा देवता तो बुधा ग्रह के प्रभाव में जो जो बाते आती है वो शिक्षा है अभ्यास है कोई प्रैक्टिस है कोई एक्सरसाइज से exercise मतलब सिर्फ व्यायाम नहीं exercise का मतलब है जो हम सीख रहें उसको दोहराना उसको फिर से अभ्यास हो तो भी व्यापार खरीदारी के सभी काम इस योग में करें उसी प्रकार गणितियक्रियाएं इस योग में करना अच्छा होता है बड़े निर्णायात्मक काम इस योग में किये जाएं तो उसका अच्छा लाग होगा कोई अच्छा है तू मन में रखके अगर आपको कोई decision लेना है और उसका एलान अगर आपको सब के सामने जाके करना है तो ऐसी बड़ी बात आप इस योग में ही करिए ये योग आपको इस बात के लिए मदद करेगा नामजब, ध्यानधारना, योग, प्राणायाम, पुजापाट, ग्रन्थवाचन ये सभी चीज़े अगर हम इस योग में करे तो उसका सात्विक चीज़े हैं ये उसका भी लाभ हमें इस योग में ज्यादा मिलेगा गाड़ी, जेवर, घर, प्रापर्टी, उपयुक तवस्तु या गैजेट्स इस योग में परचेस करना शुब रहता है जो काम या जो क्रिया, प्रक्रिया आप इस योग में करेंगे उसका लाग उसका प्रभाव इस योग में इस योग के effect के वज़ा से वृद्धिंगत हो जाता है इस प्रकार से है ये वृद्धी योग तो ये भी हमें जानना चाहिए कि इस योग में क्या नहीं करना चाहिए ऐसा कोई भी काम हमें इस योग में नहीं करना चाहिए जो बुरा है बुरे काम तो कभी भी नहीं करने चाहिए लेकिन फिर भी जगड़ा, बहस, कोई ऐसे critical decision वाले काम हमें इस योग में नहीं करने चाहिए ऐसे decisions, ऐसी act जो आप अपने इच्छा के बिल्कुल विपरित है, अपने इच्छा के बिल्कुल विरुद्ध है वो आपको जब तक ये योग शुरू है आपको totally उसको award करना है कोट कचरी के कोई critical काम होंगे या आपका अगर कोट कचरी में कोई appeal है, कोई दावा है और आपको उस बात की बहुत दुख हो रहा है, आपको तकलीफ हो रही है तो इस योग में हो सके तो आप ये काम award करें इस योग में आप दवाई ले तो ठीक है, लेकिन शस्त्रक्रिया इस योग में बिल्कुल ना करें सफर की शुरुआत या ट्रावलिंग की शुरुआत इस योग में हो सके तो ना करें वो सभी बाते जो आपको लगता है कि ये बात अभी आगे जाके और ना बढ़े तो अच्छा या ये बात जितने जल्दी खत्म हो उतनी अच्छी तो वो सभी बाते इस योग में आप बिल्कुल भी शुरुआ ना करें वो बात जो आपको लगता है कि ये जीवन में मुझे बार बार नहीं करना पड़े या वो बात जो आपके मन में करने की इच्छा नहीं है तो वो बात आप रुद्धी योग में कभी भी ना करें जो है इसमें ये योग रुद्धी करेगा शायद एक बार इफेक्ट लगने के बाद आप उसमें कोई पदला नहीं कर सकेंगे इसलिए वही बाते करें जिसके लिए रुद्धी चाहिए बढ़ोत्री चाहिए वो बाते ना करें जिसमें बढ़ोत्री इंक्रीजिंग आपको नहीं चाहिए पैसा हो या करजा कश्ट हो या सुक हो रुद्धी योग इसमें बढ़ोत्री करेगा काम करना हो या चुट्टी लेनी हो घर के काम करने हो योग अभ्यास करना हो सुंदर्य की काम चीजे करनी हो सुंदरता बढ़ाने के लिए या घर का काम हो खाना खाना हो या खाना बनाना हो जो भी responsibility जो भी काम आप शुरू करेंगे उसमें ये वृद्धी बनाए रखेगा ये आपके उपर है कि आप क्या बढ़ाना चाहते हो अपने जीवन में वही काम आप इस योग में शुरू करें ये अच्छा योग है बिल्कुल तकलिफ नहीं देने वाला है लेकिन उसका प्रभाव जानने के बाद उसका सही इस्तमार आप अपने जीवन में जरूर करें ओम सेरां